नवस्कार दोस्तों मैं रवी से सोधिया आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही इस्पेशल वीडियो लाया हूँ और इसके धर्म आज चर्चा करेंगे कि सही मटन का चैन केसे करें हाउ टू पर्चेस कुड मीट जब आप मीट की दुकान के तरफ जाते हैं तो सबसे पहले यह देखें कि मीट की जो शॉप है वह साफ सुत्री हो हाईजिनिक हो उसमे है इसके लाव आप देखें कि जब भी वहाँ पे भीड हो कोशिश करें कि भीड होना जाएं तिसरा दस से 15 kg का अगर बकर आपको मिलता है मैरा शब्ष यूश का है बकरा बगरी नहीं बगर अगर मिलता है तो उसका मीट लें अब आप बतबदू को मीट कैसा लें मीट में क्या करें कि आगे का जो शोल्टर होता है में जो क्या होता है बहुंत बड़े होते हैं और वह торовे गलते नहीं हैं और वो लगबग गलने में हमारे पेट में भी दो से तीन दिन का समझ ले लेते हैं इसलिए प्रिफर करें कि आप आगे का शुल्डर चाप और कमर ले इसके लावा मैं आपको उताना चाहूंगा कि जो हमारा फ्लोर पर मीट पड़ा होता है जिसके अंदर बगरी भ पाड़ तो गल गया यह पाड़ गला नहीं तो इसका विशेश ध्यार नखें इसके अलावा एक महत्तवपुन बात है कि मीट जब बिले हैं उसको आप साफ करवा कि लें पेसे आपके जेम में हैं आपने बुला कि 400 रुपे किलो तो मेक शियोर कि आप जब घर आएं तो ए 400 रुपे में लगबग 900 ग्राम आता है और 100 ग्राम शाड होयाता है इसलिए पहले साफ करवा लें उसके पश्चात उसको तुलवाएं और फिर लाएं अब लाने के बाद आप देखेंगे कि आपने अच्छा मीट ले लिया बड़ी आपी च्छाट लिया फ्लोर का मीट भी अब यह जो आपका मीट है यह शुद्ध है बड़िया है और प्रिपरेशन के लिए रेडी है